चलिए साहब अब इससे आगे चलते हैं। हमारा चैप्टर चल रहा है प्रमोटर कह लो, प्रमोशन कह लो, इनकॉर्पोरेशन कह लो। अगला है हमारा प्रिलिमिनरी स्टेजेस, कंपनी बनाने से पहले पहले क्या क्या, मतलब कि अपने नाम वगैरह सोचना है, कैसे कैसे जाना है, वो सारी चीजें पढ़ देते हैं। बाकी बेसिक चीजें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। प्रिलिमिनरी स्टेजेस क्या क्या है जो पहले, तो कहता है सेक्शन 4 सबसेक्शन 2 कहता है भाई साहब company can not register with a name with consider. Company registered हो ही नहीं सकती अनडिजायरेबल अगर नेम है। कलर चेंज कर देते हैं, अगर कोई आपका नेम अनडिजायरेबल है, opinion of central government, central government कहता है भाई ये नाम जो है ये नाम तेरा गलत है, तूने इस नाम के आगे कुछ ऐसे वर्ड लगा दिए हैं जिससे लोग, पर्सन क्या हो सकते हैं, भयभीत हो सकते हैं, पर्सन क्या हो सकते हैं, मिसकम्युनिकेट कर सकते हैं। जैसे मैं लगा दूं अपने नाम के आगे आरबीआई, शिक्षा धाम आरबीआई लिमिटेड, तो सोचेंगे अरे यार या तो आरबीआई की ही कंपनी है, है ना। तो इस तरीके से अगर गवर्नमेंट को लगता है ऐसा नेम है तो आप अपनी कंपनी को रजिस्टर ही नहीं कर सकते। सर अब आप अपने हिसाब से अच्छा नाम ढूंढ लीजिए। नाम ढूंढने के लिए एमसीए की साइट पे, मिनिस्ट्री जो कि हमारा गवर्नमेंट का साइट है जहां पे हमें सारा रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, उस वेबसाइट पे अवेलेबल होता है कि आप नाम को चेक कर सकते हैं कि अवेलेबल है या फिर नहीं है। तो आपको एक मात्र छोटी सी फीस देनी पड़ेगी, दैट इज 500 रुपए की एक आपको फीस देनी है, paid along with and the digital signature. आपको डीएसए बनाना पड़ता है डिजिटल सिग्नेचर, क्योंकि अब वो जमाने चले गए कि आप साइन कर करके स्टैंप लगा लगा के दें, अब डिजिटल सिग्नेचर चलता है, ऑटोमेटिक साइन हो जाता है। एक पेन ड्राइव टाइप का होता है डिजिटल सिग्नेचर, उसे बोलते हैं। दिखा देता हूं मैं डिजिटल सिग्नेचर होता क्या है कुछ बच्चों। ये रहे, ये सारे क्या है, ये टोकन होते हैं, 350, 700, 800, ये क्या है डिजिटल सिग्नेचर। ऐसा ही होता है, पेन ड्राइव जैसा है ना, तो इसी टाइप का होगा। इसको लैपटॉप में लगाएंगे और साइन हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए समझ में आ गया होगा आपको थोड़ा बहुत, बाकी आप गूगल करेंगे और जैसे जैसे आप प्रैक्टिकल लाइफ में जाएंगे पता चल जाएगा। तो क्या करना है सर, करना क्या है सर, प्रिलिमिनरी स्टेजेस क्या है सर। सबसे पहले आपका नाम अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए, अगर नाम अनडिजायरेबल है तो गवर्नमेंट मना कर देगी। अब आप आ जाइए, 500 रुपए की फीस दीजिए, डिजिटल सिग्नेचर करिए, और एप्लीकेंट और applicant pros, proposing the company to have to attach the form, मतलब कि सर एप्लीकेशन आप जमा करवा दीजिए 500 रुपए फॉर्म देके। सर ये हमारा है प्रिलिमिनरी एक्सपेंस स्टेजेस 2। सबसे पहले नाम बिल्कुल सही होना चाहिए, 500 रुपए की फीस के साथ अपने नाम को रजिस्ट्रेशन कराएं। और द नाम, नेम कह रहा हूं, द नाम, नाम नहीं नेम, द नेम, जो आपने नेम को अप्रूवल मिल गया है रजिस्ट्रार से, आप 15-20 दिन के लिए अप्रूवल आपको मिलेगा from the date. The name approval will be reserve. आपको जो नाम बोला गया कि भैया ये नाम ठीक है तुम रख लो, आप चाहते हो छह महीने बाद सर यही नाम से मैं खोलूँगा, किसी और ने ले लिया, नहीं चलेगा। ये नाम सिर्फ आपका 20 दिनों के लिए रिजर्व रहेगा, 20 दिन बाद किसी और को मिल जाएगा। पहला पॉइंट क्या था फटाफट से बताइए सर। नाम अनडिजायरेबल नहीं होना चाहिए, इसके साथ 500 रुपए की फॉर्म देके डिजिटल सिग्नेचर के साथ रजिस्ट्रेशन कर दो। नाम आपको मिल गया सर, नाम आपको कितने दिनों तक होल्ड करके रखना है, 20 दिनों तक अपने कंपनी का नाम। Before the promoters begin the incorporation, यानी प्रमोटर जब इनकॉर्पोरेशन करने से पहले company have to appoint a chartered accountant, यानी आपको सभी काम करने से पहले आपको किसको अपॉइंट कर लेना पड़ेगा, चार्टेड अकाउंटेंट या लॉयर। क्यों? क्योंकि ताकि ये एओए बना सके, एमओए बना सके, इसलिए इनके लिए हमें बना लेना पड़ेगा। क्यों sir? Arrange drafting a memorandum और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, इसलिए हमें अरेंज कर लेना पड़ेगा इन्हें। और सॉलिसिटर, सॉलिसिटर कौन होता है? जो कंपनी के हक में, कंपनी की बातें, कंपनी के फ्यूचर के बारे में सोचे, उसे सॉलिसिटर बोलते हैं। आगे कहता है the memorandum and article must sign by at least seven member. अगर हमारा कंपनी पब्लिक है तो सातों मेंबर साइन करेंगे, प्राइवेट है तो कितने मेंबर साइन करेंगे, दो मेंबर। और क्या क्या देंगे सर? एड्रेस देंगे अपना, डिस्क्रिप्शन देंगे, ऑक्यूपेशन देंगे, सारी चीजों के साथ साइन कर देंगे। कितने पॉइंट हो गए साहब? छह पॉइंट। पहला आपका नाम ढूंढ लो, पांच सौ रुपए के फॉर्म, पांच सौ रुपए के साथ अपना रजिस्ट्रेशन करा लो, नाम बीस दिन तक रहेगा। उसके बाद आप क्या करो, लॉयर और चार्टेड अकाउंटेंट अपॉइंट कर दो। उसके बाद क्या करना है आपको, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन और आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन बनवा लेना, उसके ऊपर साइन करवा लेना है। और प्राइवेट कंपनी के केस में सात मेंबर से साइन करवाना है, पब्लिक और प्राइवेट के केस में दो से और पब्लिक के केस में सात से, और सात के साथ एक कम से कम तो भैया रख लेना, नाम मात्र विटनेस रख लेना एक, ठीक है। और ये विटनेस वगैरह क्या होता है सर, ये सब कोई भी किसी को भी बोल के बोल देता है, लो भाई साइन कर दे यार तू, बस यही रहता है, ठीक है। अप्लाइंग टू रजिस्टर्ड कंपनी, जैसे ये सारे काम आपके रेडी हो गए, ये काम कर लिए, अब रजिस्ट्रेशन की तरफ बढ़ हो गया। यानी सर क्या समझा नहीं, समझा नहीं, यानी सर सबसे पहले प्रिलिमिनरी वर्क में सबसे पहले नाम आप अनडिजायरेबल नाम ढूंढ लिया, फॉर्म के साथ अपने नाम को रिजर्व कर लीजिए डिजिटल सिग्नेचर के साथ। रिजर्व करने के बाद लॉयर चार्टेड अकाउंटेंट को बुलाइए, भाई मेरे लिए काम कर तू। वो क्या करेगा, आपके लिए एमओए एओए बना देगा, बना के फिर आपको उसे डिपॉजिट करना होता है। उसके बाद उसके ऊपर सबके साइन होना चाहिए, सातों मेंबर के साइन होने चाहिए और एक विटनेस का भी वहां पे होना चाहिए। जब ये आपके काम हो गए हैं उसके बाद आपको अब जाना है आरओसी के ऑफिस में स्टेप बाय स्टेप। यानी sir after having the done preliminary work the promoter are request to make application. Application किसको दे दो sir? Registrar, registrar, registrar. Registrar का मतलब सर आरओसी, रजिस्ट्रार का मतलब सर आरओसी को एप्लीकेशन दे दो जाके कि सर हमारा काम तैयार है, आप बस रजिस्ट्रेशन करने का काम करिए।
ऑफ द स्टेट, हर एक स्टेट में आरओसी अलग-अलग होता है, तो उस स्टेट के आरओसी को दे दीजिए। In which the company registered office will be situated, जिस रजिस्टर्ड ऑफिस में सिचुएटेड है वहां पे दे दीजिए। यानी वो सारे के सारे काम करने के बाद आपको क्या करना है, एप्लीकेशन दे देना है। किसको, आरओसी को, जाके जी तैयार है हम। कहां के आरओसी के, अपने स्टेट के आरओसी को। जैसे ही आपने एप्लीकेशन दे दिया उसके बाद क्या होगा, the memorandum of article of company duly sign by all subscriber. Subscriber मतलब जितने मेंबर है उससे सब्सक्राइबर, और इन द मैनर प्रिस्क्राइब, जो भी मैनर प्रिस्क्राइब है उसके हिसाब से आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। डिक्लेरेशन क्या देना पड़ेगा कि आप कंपनी जो बना रहे हो उसका उद्देश्य बिल्कुल सही है, आप ऐसा कोई फ्रॉड नहीं करने वाले हो, ये सारे डिक्लेरेशन आपको देना पड़ेगा। सर डिक्लेरेशन मेमोरेंडम में देना पड़ेगा, पर्सन का name, first name of director, ये सभी दे देंगे डिक्लेरेशन। डिक्लेरेशन का मतलब एक बहुत अच्छा काम कर रहे हो, ऐसा कोई फ्रॉड वगैरह वाला काम नहीं कर रहे हो। सर आपको एड्रेस भी देना पड़ेगा रजिस्टर्ड ऑफिस का स्टैब्लिश। सर कहां रजिस्टर्ड ऑफिस होगा आपका, पीतमपुरा होगा, कॉनॉट प्लेस होगा, स्टेट के पहले स्टेट देना होता है, उसके कुछ दिन बाद हमें अपना एड्रेस भी दे देना पड़ता है। टू पर्टिकुलर नेम, नेम भी देना पड़ेगा, इंक्लूडिंग सर नेम भी बताओ भैया, फैमिली का नेम भी बता दो आप, सारी डिटेल दो, जो उसका प्रमोटर होगा वो अपनी सारी डिटेल बताएगा। रेजिडेंशियल एड्रेस भी बताओ आप, पैन कार्ड, आधार कार्ड ये सब लगाओ, नेशनैलिटी भी बताओ, कहीं पता चले कोई बाहर का आदमी आके, बाहर का मतलब कि फॉरेनर आके इंडिया के अंदर पैसा कमा रहा है, ऐसा नहीं चलने वाला। Every subscriber memorandum along with the proof identity आपको डिपॉजिट करना होगा। यानी सर तीसरे पॉइंट, अब देख लीजिए फटाफट से मैं आ जाता हूं। पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या कहता है सर, आपको सिग्नेचर करने पड़ेंगे सभी मेंबर को। दूसरा पॉइंट आपको डिक्लेरेशन देना पड़ेगा। तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट आपको क्या कहता है, आपको एड्रेस आपका बताना पड़ेगा, कॉरेस्पॉन्डेंस जो भी आपका एड्रेस है अभी टेम्परेरी बेसिस पे उसे बनाना बताना पड़ेगा। साथ के साथ आपको अपने मेंबर, अपने यहाँ पे एड्रेस किसका है सर, यहाँ एड्रेस ऑफिस का है, और यहाँ किसका है, यहाँ सर मेंबर अपना डिक्लेरेशन देगा, अपना सारा आधार कार्ड, पैन कार्ड वगैरह जो भी है। सर इतना काम कर लिया, यानी हमने सोच भी लिया, आइडिया भी सोच लिया, आइडिया सोचने के बाद फिर नाम भी सोच लिया, नाम भी सोचने के बाद उसको रजिस्ट्रेशन भी करा लिया, एमओए बन गया, एओए बन गया, सिग्नेचर हो गया, सब काम हो गया। उसके बाद आरओसी आपको देगी सर्टिफिकेट। ये लीजिए आप सर्टिफिकेट लीजिए और इससे अपने बिजनेस को चला सकते हैं। सर रजिस्टर्ड ऑफ कंपनी एक रिक्वेस्ट रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है जो कि, अ, चेंज कर देते हैं इसको, एक रिक्वायर्ड, और कोई कलर ले लें, रेड, ठीक है। एंड इंफॉर्मेशन आपको कहता है the registered on the basis of required document, जो आपने रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट दिया था उसके बेसिस इंफॉर्मेशन पे file shall be registered all document, जितने भी डॉक्यूमेंट आपने फाइल्ड, फाइल्ड का मतलब है जो जमा करवाए थे, फाइल्ड का मतलब जो जमा करवाए थे, जो भी डॉक्यूमेंट जमा करवाए थे, information in the registered issue certificate, उसी बिहाफ पे वो आपको सर्टिफिकेट देगा जो आपने डॉक्यूमेंट जमा करवाए थे।
Incorporation of the prescribe form, और एक प्रिस्क्राइब फॉर्म में दे दिया जाएगा। Effect the date of proposed company, आपका जो कंपनी है इनकॉर्पोरेटेड अंडर दिस एक्ट, बोल दिया जाएगा आपकी कंपनी रजिस्टर्ड हो गई कंपनी लॉ बोर्ड के अंदर, कंपनी लॉ एक्ट के अंदर। लीजिए ये काम करने के बाद on the form of date of mention certificate incorporation shall be allot a company corporate identity, और आपको एक सिन नंबर दे दिया जाता है। सिन नंबर क्या होता है? कंपनी आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है। Company identification number, SIN number, वो नंबर जैसे कि पेन नंबर है ना, तो पेन नंबर क्या दुनिया में दो बन सकते हैं? नहीं बन सकते, एक ही हो सकता है एक आदमी का। ऐसे कंपनी का एक पैन कार्ड बन जाता है जिसको रजिस्ट्रेशन नंबर बोलते हैं, वो एक ही होता है, ठीक है। Which shall be distinguish identification of the company, जो बिल्कुल अलग होता है। It also the include the certificate, और इसके अंदर सर्टिफिकेट के अंदर इंक्लूड होता है। सर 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 इतना सारा काम करने के बाद, इतनी सारी चीजें करने के बाद हमने अपनी कंपनी को रजिस्ट्रेशन करवा लिया और सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन ले लिया, लेकिन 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 बिजनेस अभी स्टार्ट नहीं हो सकता। क्यों नहीं होगा सर बिजनेस स्टार्ट? अब आपको अपनी कंपनी बन गई है, अपना लेटर हेड, अपना नेम प्लेट, अपना स्टैम्प, सारी चीजों का डॉक्यूमेंटेशन करके फिर आरओसी को दीजिए, और आरओसी को लगेगा हाँ भाई सब काम कर रहा है, तो चलो अब बिजनेस आपका कमेंसमेंट हो जाएगा। यानी commencement of the business section 10A, commencement कब मिलेगा आपको कमेंसमेंट का सर्टिफिकेट? कहता है a company incorporated after November 2018 के बाद से जब से हुआ है ना तब ये नियम आ गया, पहले नहीं था। हैविंग अ शेयर कैपिटल, जिसका शेयर कैपिटल है, have fulfil the following procedural requirement before the commencing of the business. Business शुरू करने से पहले कुछ डॉक्यूमेंट देने होंगे। कहता है फाइलिंग कर दो डिक्लेरेशन, रजिस्टर्ड ऑफ कंपनी को, आरओसी को एक अपना डिक्लेरेशन अब दो, डिक्लेरेशन बाय द डायरेक्टर देगा, विटनेस देगा, सॉरी डायरेक्टर देगा विद इन 180 डेज, 180 दिन के अंदर अंदर, जैसे ही आपको सर्टिफिकेट मिला 180 दिन के अंदर अंदर आपको डिक्लेरेशन दे देना है। किस बात का डिक्लेरेशन? ऑफ इनकॉर्पोरेशन, आपने इनकॉर्पोरेशन करा लिया है ऑफ कंपनी का इन द प्रिस्क्राइब फॉर्म, जैसे जैसे आपने बोला था वैसे वैसे रजिस्ट्रेशन करा लिया है। टू रजिस्टर्ड ऑफ कंपनी, और कंपनी रजिस्टर्ड के पास ही करवाया है। Must file stated that the very subscriber to, कहता है कि एवरी सब्सक्राइबर, हर सब्सक्राइबर मेमोरेंडम हैज पेड, मतलब memorandum has paid the value of shares, जिस जिसने शेयर लिए थे उन्होंने पैसे भी समीप दे दिए हैं कंपनी के अंदर, क्योंकि अलग हो जाएंगे दोनों। Value of shares agree upon by the at the time making declaration, यानी जो शेयर होल्डर थे, सात व्यक्ति थे ना, सातों व्यक्ति मिलकर शेयर खरीदेंगे, उन्होंने पेमेंट भी कर दिया है, इसका डिक्लेरेशन दे देना है।
Verification of the registered office, और रजिस्टर्ड ऑफिस का भी आपको सारा एड्रेस पता दे देना है। The company has request to file with the registrar of the company verification of its registered office, और हम बोलेंगे भैया आरओसी आप अपने बंदे को भेज दो, हमारे ऑफिस को चेक करवा सकते हो आप चाहो तो, एज पर सेक्शन दोबारा कंपनीज एक्ट। और ये सारा काम होने के बाद आपका कंपनी स्टार्ट चालू, आपकी कंपनी क्या हो गई सर, स्टार्ट हो गई सर, स्टार्ट हो गई, स्टार्ट। इन सभी काम के ड्यूरेशन में।